सारे अनु सश्रीकाल अज तर जो टॉपिक है गया है वो है गया डिफरेंट टाइपस ओफ स्केडियूलर एंड डिफरेंट टाइपस ओफ स्केडियूलिंग अल्गोरिथम यह टॉपिक प्रॉसेस मैनेजमेंट दे नाल ही रिलेटेड है जो कि जिदे विच अपा स्टार्ट के वो लेक्ट्र टीड आउट कर सकते हैं डिफरेंट टाइपस ओफ स्केडियूलर्स तिन तरीके दे स्केडियूलर्स हुन देने लॉंग टर्म, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म जिडे की ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करता है प्रॉसेस मूज स्केडियूल करन लई इनना दे नाम रखे हैं जएड़ा सेफ सिपल ते सब्सट्व नेडे हुन दा है उन्हों शॉर्ट ट्प्रम के दिजिरकें हैं जीरी इप्रजिशन मीडियम ली प्लेश्ट हैं गिये ऑपरेटिंग सिस्टम तो रिलेटेड उन्हों आप मिडियम टों के देने हैं जड आक स्केड अज में आप टाइम टेबल बना है कि नौ वजे एक लोगू 10 वजे एक लेक लोगू 11 वजे लेक लोगू टाइम टेबल अपना जाधा कम नो छोटे थोड़े टांदे विच मैनेज करन दे विच हलप कर दे सेन एही गाल है, CPU को ले बहुत सारे प्रोसेस होंदे है, हर स्टेट दे विच प्रोसेस होंदे है, प्रोसेस दी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट होंदे है, ते हर स्टेट दे विच एक तो जादा प्रोसेस होंदे है, उन एक तो जादा प्रोसेस जदो होंदे है, उनना नू मैनेज करना सीक्वेंस विच अरेंज करना ओडर विच ताकि हर प्रोसेस दी बारी आ सके तरीके नल बारी आ सके जिनू पहलना लोड है या बाद चो लोड है किस तरीके नल उन्हानी बारी आनी चाहिए एक कौन डिसाइड करद है स्केडियूलर डिसाइड करद है उन्हानों लाइन दे विच लगाके रखद है उस पहला ही थाकि जदो सीपियो को ले जान ओदो सीपियो सिर्फ उन्हानों एक्जीक्यूट करनते त्यान दे उन्हें सारा काम कौन करदा है ऑपरेटिंग सिस्टम ने अपना एक प्रोग्राम बनाया हुया है जिन्हों अपस्केडियूलर कहने है जेड़ा यह चीज हेंडल करदागा उन तिन में जगे बुए जथे बोखॉट सारे प्रोसेस एक साथ कठी हुं देने उन्हीं तिन जगागा लाई आपा तिन श्केडियूलर लाई एक लाया शॉर्टम एक लाया में त आप लॉंग टॉम होली होली करके अपा इनना बारे स्टडी करते हैं जड़ा लॉंग टॉम स्केडूलर है इन्हों आपा जॉब स्केडूलर भी कहने हैं क्यों कि प्रोसेस नूँ पहले जमाने चे काफी पुराने जमाने चे अपा जॉब्स केंदे सी जुदो बैच एक ही करदा है गया कि जिनने भी प्रोसेस रेडी क्यू दे विच पहले होंदे है रेडी क्यू दे विच भी बहुत सारे प्रोसेस त्यार होके आजाने है रेडी होके आजाने है कि हाँ असी त्यार है सानूं सीप्यू को ले पेच दो एक्जिक्यूट हों ली ते रेडी द विच जिनने भी प्रोसेस पहे हुंदे है उननों किस तरीके नाल अरेंज करना CPU तक पुण जाना ए सारा कम हुंदे है लॉंटर्म स्केडियूलर दा या जॉब स्केडियूलर दा तुसी दूसरे तरीके नाल ए भी कैसा दे हो कि वो प्रोरिटी डिसाइड करता कि पहला रेडि क्यूदे विच जड़ा प्रोसेस पहे है पहला उचों केड़ा प्रोसेस एक्जिक्यूट होगा बाचों केड़ा प्रोसेस होगा उस तो नेक्स्ट केड़ा प्रोसेस होगा जिदो CPU नो time लगदा है ओहो long term scheduler तो मगवा के process नो execute कर लेंदा है CPU तो सब तो dual distance ते केड़ी state हुंदी है ready state हुंदी है long term scheduler प्या हुंदा इसलिए यह नो long term scheduler कहनदे है medium term scheduler medium term scheduler नो CPU scheduler कहनदे है दो तरीके दी states आपा पढ़ चुक्की है एक block ते एक suspended block दे विच आपा process नो block कर देने हुदी further execution नहीं हुदे suspended दे विच आपा उनो temporarily CPU नो छड़ के बार दे देने है जिन्नाचिर आपना बाकी कम complete करके दुबारा आंदा है तो यह दोनो ही states चो आपा CPU चो उनों विच विच आले execution ने बार कर देने है प्रोसेस नो तो यह उन जड़े बार किते गए process हुदे है उन्हानों दुबारा line विच लेके ओना एक कम हुदा है medium term scheduler दा जिदे ले दो basic कम करने बहुत जरूरी हुदे है एक हुदा है swap in ते एक हुदा है swap out swap in हुदा है swap out हुदा है जिदो CPU तो आपा किसे भी process नो विच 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 आले कड़ के बार कर देने है उन्हानों कहने है swap out करता process नो जिदो आपा CPU दे दुबारा अंदर ले ले लेने है उन्हानों कहने है swap in करता किसे process मूदा क्योंकि जिदो आपा किसे भी process नो बार कड़ांगे उन्हाना चिर CPU खली नहीं बैठ हुदा जिदो process कोई जिमें एक process मानलो P1 है उस process नो मैं विच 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 विचाले execution दे CPU तो कड़ के बार करता कि क्यों नो किसे होर कम दी लोड सी तो उन्हें time CPU किसे होर process नो ले लूगा कम कर ले ओ प्रोसेस नो मानलो P2 है एदा मतलब P1 नो मैं CPU तो बार कड़ देया swap out किता त मतलब CPU दे अंदर ले लिया इस process नो कहांदे है swap out ते swap in जोदो कि किसे process नो अपा swap out कर देया है एदा मतलब उन्हों main memory तो आपा secondary memory पेज रहे है ते जिदो किसे नो swap in कर देया है उन्हों secondary memory तो वापस main memory ज लेके होने है क्योंकि CPU किते पे आंदा है हमेशा main memory ज यानि की RAM दे विच इसलिए जो वीच यह CPU को ले आ रही है एदा मतलब उन्हों किते ओना पोगा main memory जोदो आपा swap out कर देया है मतलब main memory तो आपा बार जा रहे हैं जोदो आपा swap in कर देया मतलब आपा main memory ज आ रहे हैं ते कितो आमांगे दूसरी memory अपने कोले केडी हुन दी है scantry memory इसले swap out मतलब मतलब में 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 ज ले ले ज ले जाना है ताकि CPU कदे वी वेला ना बैठना पावे क्योंकि जो CPU वेला बैठ किया तो एदा मतलब अपा उधी utilization चंगी तरह नहीं करें, उन्हों use चंगी तरह नहीं करें, जो किसे भी चीज में use चंगी तरह नहीं करें, उधी efficiency उधा काम करना, उधा performance decrease हो जान दी है, इसनों त्यान रख दे होए, अपा हमेशा कोशिश कर दे है कि CPU नूं, CPU नूं तोड़ा सब्तों जाधा कम मिले, त्यों कदे भी free ना रवे, लास्ट होंदा है, short term scheduler, short term scheduler की कर दे है, जेड़े भी process ready queue तो आंदे नहीं, उन्हों चक के CPU नूं allocate कर दिन दे, जेड़े ready queue च पहे होंदे है, कि बस हुन सान एक्जिक्यूट कर दो, उन्हों CPU नूं provide कर दे कि आ वाले process है, punch process है, बिल्कुल त्यार ने, सारा बस एन्हों CPU को ले पेज़ने है, जोदो इन CPU free हुनदा है, उन्हों पंच process दे विच एक नूं चूस करके हो CPU को ले पेज़ने है, एस CPU दे सब्तों नेड़े हुनदा है, इसले एन्हों CPU या short term scheduler क् इन्हों CPU scheduler भी इसलिए क्या जानदा है, क्योंकि ए सब्तों जाता close CPU दे हुनदा है, उन्हों तुसी diagram दे विच देखो, जदो भी process new बनके ओनदा है, नमा बनके ओनदागा, ओर ready दे विच जानदा है, उन्हों न्हों तो उस left करके ready विच पेज़ना, ए long term scheduling दा कम हुनदा ready तो running दे विच पे जना, ए short term दे विच हुनदा है, तो suspend state दे विच जेड़ा भी कई काम करतागा, ओ कौन काम करता है, medium term scheduler, त्यूंकि जिने suspend होना है, ओ वापस ready दे विच जाओ गई जाओगा, तो suspend होए विच ओ कौन ready दे विच जाओगा, ए बिसाइड करता है, medium term scheduler, ए थे long term करता है, थे short term, तुसी देख सकते हो running दे विच CPU है गया, CPU दे सब तो नेड़े short term है, फिर medium term है, तो long term सब तो दूर हुनदा है, new state सब तो पुरानी हुनदी है, सब तो दूर हुनदी है, ready दे विच ओहो medium term इसले नेड़े है, क्योंकि ओहो running दे विच एक वारी आ दे रेंदागा, इसलिए वो medium term scheduler कहला हुनदा है, तिन तरांदे आपा scheduler पाढ़ ले है, medium term, short term, long term, long term सब तो दूर, medium term विच विच आले, short term सब तो नेड़े, short term ready दे विच ओहो एक नू सिलेक्ट करके running पेज़ दे है, long term new दे विच ओ सिलेक्ट करके ready पेज़ दे है, ते medium term जेड़े suspend होए हुनदे है, उनना दे विच ओ सिलेक्ट करके ready पेज़ दे है, context switching, एक topic है जेड़ा की scheduling दे विच बहुत जादा यूज हुनदे है, जिमेकी अपा थोड़ी देर पहले ही पड़ेया है, swap in, swap out, एक बार जाओगा, दूसरा process अंदर आओगा, जेड़ा process बा process अंदर आओगा, ओधी state मों अपा लोड कर लेने है, एनों कहने है, context switching, एक डाइगराम दी help नाल होर चंगी तरह समझ दे है, देखो एथे CPU, आप पूरा CPU कम कर रहे है, आप process सीगा, इनने बार जाने, swap out होने, बार जाने, एधी state मों आपा save कर ले है, जिदों ही कोई process बा प्या है, कम करन वाला प्या है, उद ले लोगा, उन्हें P2 नू अंदर ले लिए, एधा मतलब P2 नू उन्हें की किता, swap in कर लिया, फेर P2 नू बार कड़े है, ता ओधा save करता, status, फेर उन्हें दुबारा P1 नू लोड किता, मतलब अंदर लिखता, ता ओधा status restore कर लिया, यानि की load कर लिया, बार जान वाले दा status save हुगा, अंदर वाले दा status load हुगा, क्यों पहला ही save कर रख है, उन्हें बस memory तो restore करना है, या लोड करना तुसी ये कहलो, इस process नू कहनदे है, swap in, swap out नू कहनदे है, context switching, मतलब जड़ा भी उन्हें दा context है, मतलब जड़ा भी उन्ह स्टेट है, उन्हें दी information है, ओनू अपा switch कर रहे है, एक जने दी information नू दूसरे ना स्विच कर रहे है, CPU ने एक जने दी information बार पेश थी ता, दूसरे जने दी information ले ली, ये सारा process नू अपा कहने है, context switching, ये बहुत जड़ा कामा हुआ है, हर आजकल था हर जड़ा प्रोसेस सरव multitasking है, मतलब बहुत सरी application तुसी एक साथ कोल साकते हैं, बहुत सरे काम तुसी एक साथ कार सकते हूँ, ताहीं possible है, क्योंकि मानलो मैं WhatsApp चला रही है, नाल दी नाल Instagram भी Facebook भी, मैं कदे WhatsApp ते message पढ़ लेनी है, कदे Facebook नू देख लेनी है, कदे Instagram नू देख लेनी है, उन बार कि में देख सकती है, यह में तो हुंदा नहीं, जे में WhatsApp ते कोई message अद्धा टाइप कीता, ओ दुबच में Facebook ते जाके message पढ़न लगी है, में Facebook ते जाके देखन लगी photo मा, ओ दुबच में दुबारा आई ते WhatsApp ते ओ message अद्धा अद्धा ओथी position ते सेव रेंदा गा, ओ कि मे जदों की किसी नूँ छड़के जाने है, ओधी state सेव हो जान दी है, जो भी होते काम किता है, ओ सेव हो जान दागा, ओ अपन उसी position तो दुबारा restore हूँगा, जे अपन उस process नूँ दुबारा बला मांगे, यह बहुत जादा वड़ा benefit है, context switching दा, जेड़ा अजकल हर device दे व तो बाचो जेड़ा last topic है गया, ओ है गया, process scheduling, process scheduling की करदा है गया, process scheduling दे विच आपा ए देख दे हैं, कि जिनने भी process आई ने, जिमें होना आपा देखे है, scheduler एथे काम कार रहे है, पड़ो scheduler कि में काम कार रहे है, केडी algorithm यूज कार रहे है, किस तरीके नल काम कार रहे है, हाउ, अपा answer दे रहे हैं, हाउ, पहला आपा answer दे रहे हैं, पहला आपा answer दे रहे हैं, कौन काम कार रहे है, long term scheduler, short term scheduler, medium term scheduler, अपा नाम दे रहे हैं, कि आवाले बंदे काम कार रहे हैं, उन्हों बंदे किमें काम कार रहे हैं, किस तरीके नल process नू अरेंज करके select कर दे हैं वो answer आपनू मिलूगा process scheduling देविच process scheduling आप पढ़ांगे next part देविच part number 2 देविच